सबसे पहले अपने पीट के बल सीधे लेट जाए धीरे धीरे अपने पैरों को 90 डिगरी पर उपर उठाए धीरे से सिर को अपने पैरों की तरफ लाने का प्रयास करें आपके ठोड़ी सीने से सटी रहनी चाहिए तीस सेकेंड या उससे अधिक इस मुद्रा को पनाए रखने का प्रयास करें और फिर धीरे धीरे पुरानी स्थिती में वापस आ जाए यहा एक चक्र हुआ आ इस तहरे से आप पाच चक्र करें यहां आसन महिलाओं के लिए बहुत लापकारी है इस आसन से तो अच्छा नहीं लटकती जुर्यां नहीं पड़ती थायराई के पेशिंस को इस आसन से अध्भुत लाब होता है लीवर और प्लीहा के रोग दूर होते ह इससे Memory Power भी बढ़ती है इससे Body में Blood Circulation बहतर होने के कारण मासिक धर्म सम्बंधी परिशानिया दूर होती है इस आसन से Brain में Blood और Oxygen का Flow बहतर तरीके से होता है इसके कारण Hair Loss की समस्या दूर होती है और मासिक टनाव भी काफी हद तक कम होता है यहां आसन एक तरह का Anti-Aging और एंटी रिंकल फॉर्मूला है इसे करने से फेस पर कील मुहा से नहीं होते जिन्हें रीड की हड़ी की समस्या है उन्हें यहां आसन नहीं करना चाहिए मोतिया बिंद तीवर थारेट समस्याओं गर्दन के दर्द, कमरदर्द, हिड़े रोग और साइटिका से पेडित व्यक्तियों को इस आसन को नहीं करना चाहिए फ्रेंड्स लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले थैंक्यू